सो हे गाइस, स्वागत है आप सभी का इस नई वीडियो पे। इस वीडियो पे आप जो थंबनेल देख करके आए हो इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन एक छोटी सी इंफॉर्मेशन आप लोगों को दे देना चाहूंगा जो कि काफी मजेदार है। ओके, देखो 2024 में सबसे ज्यादा खतरनाक कलेक्शन करने वाली या चर्चा में बनी रहने वाली अभी तक की कौन सी फिल्म है, कौन कौन सी फिल्म है? पहला तो है कल्कि 298 एडी और दूसरे नंबर पे स्त्री 2। ये दोनों फिल्म बहुत ज्यादा कलेक्शन करे हैं और कई सारे रिकॉर्ड को तोड़े हैं, जबरदस्त कलेक्शन करे हैं। और इन दोनों फिल्म का सबसे ज्यादा मजेदार चीज क्या था वो मैं आपको बताना चाहूंगा। देखो स्त्री 2 मूवी में सरकटा, स्त्री 2 मूवी में सरकटा था, जो कि सरकटे की आतंक के साथ ही ये फिल्म जाती है, सरकटे के इर्द गिर्द ही ये फिल्म घूमती है, सरकटे के साथ लड़ाई करके ही ये फिल्म इतना मजेदार बन जाती है जो लोगों को इतना पसंद आया और इतना ज्यादा कलेक्शन किया। ठीक है, ठीक उसी तरह कल्कि 298 एडी मूवी में सबसे ज्यादा मस्त लगने वाली चीज और सबसे ज्यादा अच्छा लगने वाला चीज क्या था, अश्वत्थामा का कैरेक्टर। ओके, जब भी Amitabh Bachchan sir screen screen पे आते हैं, जब भी अमिताभ बच्चन सर के मतलब अश्वत्थामा की जब लड़ाई वगैरह दिखाया जाता है, महाभारत का एंगल दिखाया जाता है, तो फिल्म बहुत ही ज्यादा मजेदार लगता है, लोग बहुत ज्यादा एंजॉय करते हैं। तो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा एक ऐसा एक्टर है जो कि सरकटा और अश्वत्थामा अश्वत्थामा को कनेक्ट करता है, मतलब वो अश्वत्थामा के किरदार में भी था और सरकटे के किरदार में भी था स्त्री 2 में। ओके, स्त्री 2 का सरकटा किरदार को प्ले करने वाला, जिसका सर का इस्तेमाल करके सरकटा का कैरेक्टर बिल्डअप किया गया, मतलब बिल्ड किया गया, वो एक्टर है सुनील कुमार। और अश्वत्थामा जो कि कल्कि 298 एडी मूवी में अश्वत्थामा की डुप्लीकेट, मतलब अमिताभ बच्चन सर की डुप्लीकेट अश्वत्थामा जो था, जहां पे स्टन वगैरह कर रहा था, मतलब एक्शन वगैरह कर रहा था, ऑब्वियसली अमिताभ बच्चन सर तो नहीं करे होंगे, तो वो जो डुप्लीकेट अश्वत्थामा था वो भी सुनील कुमार ही था। ओके, तो सुनील कुमार सरकटा किरदार भी निभाया था और अश्वत्थामा किरदार भी निभाया था। और 2024 की सबसे ज्यादा कलेक्शन करने वाली, सबसे ज्यादा सक्सेस होने वाली फिल्म का असली कारण भी सुनील कुमार ही था, जो कि सरकटा और अश्वत्थामा था, जिसको लोग सबसे ज्यादा एंजॉय करे हैं। अगर ये न्यूज आपको पहले से पता थी, मतलब ये ये अपडेट आपको पहले से पता थी ये चीज, तो आप जरूर comment करना। मुझे तो बहुत अच्छा लगा कि एक इंसान है जो कि दोनों फिल्म को इतना सक्सेस कराया, लेकिन वो पर्दे के पीछे रह करके। ओके, चलिए अभी हम बात करते हैं जो आप थंबनेल देख करके आए हो उसके बारे में। यस, अभी अपडेट आ रही है, मतलब बस उठ रहा है कि कंगुवा मूवी की प्री रिलीज इवेंट में डार्लिंग प्रभास आ सकते हैं। ठीक है, कंगुवा मूवी की प्री रिलीज इवेंट में डार्लिंग प्रभास आ सकते हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, एक बहुत पहले अपडेट आ रही थी और बस उठ रहा था कि कंगुवा में मतलब छोटा सा कैमियो हो सकता है डार्लिंग प्रभास का बोल करके, और सेकंड पार्ट में वो मतलब वो लीड हिसाब से आएंगे, मतलब सूर्या के साथ आएंगे, लेकिन वो होगा कि नहीं होगा मुझे नहीं लगता। मुझे तो ऐसा लगता है कि जिस किरदार के लिए डार्लिंग प्रभास का नाम उठ रहा था वो एक्चुअली कार्तिक को अभी मिल गया है, और कार्तिक का कैमियो होगा कंगुवा में, और कंगुवा पार्ट 2 में कार्तिक का मतलब लीड कैरेक्टर होगा, कुछ इस तरह का मुझे लग ही रहा है। ओके, लेकिन जो भी हो, एक इस तरह का फिल्म बन रहा है जो कि इंडियन सिनेमा में पहली बार है, कुछ अलग दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, और ऐसी फिल्मों को डार्लिंग प्रभास का हमेशा सपोर्ट रहता है। और सूर्या और डार्लिंग प्रभास का बहुत ही अच्छा खासा बॉन्डिंग भी है, और मतलब इस तरह की फिल्में इंडियन सिनेमा में बनाना, पैन इंडिया लेवल पे रिलीज करना, मल्टी मल्टी पार्ट्स में फिल्म को रिलीज करना, कुछ अलग दिखाने की कोशिश करना, इसका तो मतलब ओरिजिन है प्रभास, वो शुरू करे हैं इस चीज को, ठीक है ना, वो ही रिस्क उठाए हैं और वो रिस्क उठा करके जिस तरह की सक्सेस हासिल करे उसी से लोग इंस्पायर्ड होकर के भैया इस तरह का फिल्म बना रहे हैं। तो कंगुवा एक ऐसी फिल्म है जहां पे डार्लिंग प्रभास को बुला करके उसको अप्रिशिएट करना और उसको सेलिब्रेट करना बनता भी है। ओके, तो इसी वजह से लग ही रहा है कि प्री रिलीज इवेंट में डार्लिंग प्रभास आ सकते हैं, क्योंकि सूर्या और डार्लिंग प्रभास का बॉन्डिंग अच्छा खासा है और डार्लिंग प्रभास अक्सर इस तरह की अलग कुछ दिखाने की कोशिश करते हैं, बाहुबली ये सारी फिल्में ले आ करके, तो वैसा वाला फिल्म कंगुवा बन रही है तो उसी हिसाब से भी आ सकते हैं। और पहले से भी मतलब बात उठ रही थी कि इसमें कैमियो होगा, ये होगा, कुछ ना कुछ हिस्सा उनका है बोल करके जो बात हो रहा था, शायद ऐसा भी कुछ हो सकता है, इसी वजह से आएंगे। लेकिन बच उठ रहा है कि प्री रिलीज इवेंट में डार्लिंग प्रभास पधार रहे हैं। अगर ऐसा हुआ तो भाई ये फिल्म और भी ज्यादा कमाल का कलेक्शन करेगा, क्योंकि डायरेक्ट डार्लिंग प्रभास के फैंस लोगों का प्यार जो है कंगुवा मूवी के ऊपर जाएगा और एक बूस्ट होगा यार। ऑब्वियसली फिल्म बहुत ही कमाल का रहेगा और ये फिल्म लोगों को पसंद आएगा और उसी हिसाब से कलेक्शन करेगी। लेकिन मैं बात कर रहा हूं वीकेंड की, ओके, फर्स्ट वीकेंड की, दो चार दिनों की, मतलब डे वन कलेक्शन की, ओके, डे वन कलेक्शन की, ये सारी चीजों को ना डार्लिंग प्रभास की प्रेजेंट बहुत ज्यादा मैटर करेगा लिटरली। ओके, देखो फिल्म के ऊपर लोगों का इंटरेस्ट है और ऊपर से डार्लिंग प्रभास आ गए तो प्रभास के फैंस लोग सारे के सारे पहले आ जाएंगे, फिर मतलब कमाल का कलेक्शन डे वन में देखने को मिलेगा। अगर इस तरह की प्लानिंग कर रहे हैं कंगुवा के मेकर्स तो सही जा रहे हैं, उनको बुला लेना चाहिए प्री रिलीज इवेंट में। अगर वो आ जाते हैं तो कंगुवा मूवी बहुत ज्यादा बूस्ट करेगा। ओके, होपफुली वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Thanks for watching, have a nice day.